Hello friends, में नाम है वीजय, यह हमारा part 3 है came-map का, जिसमें 4 variable came-map को solve करना से काम आपको, किस तरह solve करते हैं, किस तरह से pair बनते हैं, तो चलिए, इस start करते हैं यहाँ पर देखे, मैं 4 variable came-up मैंने यहाँ लिया है, और मैंने जो form लिया है, यह अपकी POS वाली form है, product of sum वाली, ठीक है, इस form को मैंने लिया है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पर हम 1 की जगा किसका use करेंगे, 0 का use करेंगे, लेकिन pair उसी तरह से बनते हैं, जैसे आपके बनते ह ठीक है, यहाँ पर मैं pairs बना रहा हूँ, तो pair बनने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया, 0, यहाँ 0 है, यह 0 है, आपका यह 0 है, यह 0 है, यह 0, 0, 0, यह 0 है यहाँ पर, और आपका यहाँ पर 0 है, यहाँ पर 0 है, ठीक है, अब यहाँ पर आप किस तरह से pair बनाएंगे, यह सबसे बड़ा पेर दिख रहा है वो यहां पर दिख रहा है इस तरह के से ठीक है सबसे बड़ा पेर 8 का पेर हमें यहां दिख रहा है तो हम इसको यहां पर से ऐसे ले लेंगे यह देखे पहला पेर हमारा यह बना ठीक है इसका पेर और दूसरा पेर हमारा क्या बना यहां पर मैं क्या करता हूँ इसको और ये दो इनको ले लेता हूँ मतलब मैंने position कौन से ली one zero और two six और four इनका चार चार का pair बनाया ठीक है और फिर देखिए यहाँ पर आप single नहीं बनाएंगे जितना maximum बन सकता उतना बनाएंगे तो यहाँ पर देखिए इसको मैं इसके साथ ले ले यह है आपका पहला pair ठीक है और यह जो pair है यह आपका third pair है ठीक है वीडियो का अच्छे quality में देखिएगा इसमें question किस तरह से होगा देखिए आप इस तरह से expression लिखा हुआ है function लिखा हुआएगा एक यहाँ पर position consistency है यहाँ पर 0, 1, 2, 6, 14 और यहाँ पर मैं increasing waterman लिख रहा ठीक है 4, 5, 12, 13, 8, 9 ठीक है और इसका output देखिए किस तरह साएगा सबसे पहले मैं जो pair ले रहा हूँ वह आपका 1, 3 वाला pair ले रहा हूँ 3 pair क्योंकि सबसे बड़ा pair है तो यहाँ पर minimize हो जाएगा तो यहाँ पर देखिए किन दो block को देखना है मुझे इस block को और इस block को द यह बचेगा x plus y और x plus z का complement तो यहाँ पर क्या जाएगा देखिए जो common है वो आ जाएगा मत्तब x आ जाएगा यह product of sum है तो यहाँ पर multiply लगेगा दूसरे वाले block के साथ अब दूसरे वाला क्या है यहाँ पर 2 है 2 में देखिए कौन-कौन से block यूज़ हो रहे है एक यह व complement कट जाएगा तो www यहाँ से क्या पचेगा yy तो यहाँ आएगा सिर्फ y इस first से क्या आएगा first pair से first pair में कौन-कौन से use हो रहे है एक हमारा यह वाला use हो रहे है ये वाला और एक ये वाला और vertically एक ये वाला और ये वाला ठीक है तो यहाँ पर से आ जाएगा y, उपर vertically से y आ जाएगा, और नीचे यहाँ पर, और gently से क्या जाएगा, jet का compliment, क्योंकि w से w compliment cut जाएगा, यह w से w compliment cut जाएगा, तो jet, jet compliment जाएगा, तो यह आपका answer आ गया, ठीक है, इस तरह से इसमें pairing होगी, तो यहाँ पर देखिए, अब हम इ जीरो है, और यहाँ पर एक जीरो है, और यहाँ पर एक जीरो है, तो यहाँ पर कैसे pair बनेंगे, तो देखिए, सबसे पहले, ज्यादा वाला pair हम लोग बनाएंगे, तो हम इस तरह का pair ही बना सकते हैं, एक pair ये, इन दो को ले लिया, ठीक है, फिर ये दो बचे हैं, अब हम चार चार के बन गए और फिर इसको भी हम लो क्या कर सकते हैं तू के सांद यूज कर सकते हैं दू पेर इसके बना सकते हैं ठीक है तो वाइट से ले रहा हूँ ये आपका एक पेर ये बन जाएगा ठीक है सारे के सारे यूज हो गए हमारे ठीक है पहला पेर क्या बना ये ब्ल एक ये यूज हो रहा है ठीक है और vertically ये यूज हो रहा है और ये यूज हो रहा है तो 1 से क्या answer निकल क्याएगा जो common होगा z और z ताग या z प्लस का sign हैगा बीच में यहां पर क्याएगा x प्लस y है और यहां x complement y है तो यहां से y आ जाएगा multiply फिर देखें दूसरा pair क्या है था हमारा दूसरा pair यह है हमारा then change कर लेते हैं इसमें ये दो vertically use हो रहे है column और row कौन सी use हो रही है ये वाली ये दो row use हो रही है तो यहां से वही आ जाएगा same z common आ जाएगा z और यहां इस side से क्या common आजाएगा इस side से आजाएगा LOC और यहां पर column सिर्फ एक use हो रहा है तो column जियर फूरा आ तो पूरा जाएगा और यहां परOW में क्या होगा इधर इधर इन दोनों में डबलो डबलो आ जाएगा तो यहां से डबलो आ गया तो यह आपका अंसर आ गया अब देखें कुछ और example हम लोग लेते हैं यहां पर यहां पर देखें मैंने 4 variable के मैं प्ले लिया लेकिन यह मैंने कौन सी form में लिया है SOP sum of product वाली form में लिया है इसमें कुछ example हम लोग देखते हैं यहां पर यहां पर मैं माल लेता हूँ 1 है कितने pair बनेंगे किस तरह से pair बना सकते हैं वो देखते हैं कि करके एक pair तो मुझे इन दोनों का दिख रहा है यह दोनों का 5 और 13 का pair यह एक pair दिख रहा है दूसा pair मुझे यहां पर क्या दिख रहा है दूसा pair मुझे देखे यह दिख रहा है थर्ड pair देखे मुझे क्या दिख रहा है थर्ड pair मुझे यह दिख रहा है 11th position और 10th position वाला और 4th pair मुझे क्या दिख रहा है 12 position और 13 position का दिख रहा है और एक pair हमारा single रह जाएगा जो वो ये वाला pair है 0 position वाला तो सबसे पहले 0 position में जो pair है उसको देख रहे है ठीक है यहाँ पर ये 1 को single 1 है हाँ तो row कौन सी use हो रही ये वाली और column कौन सा use हो रही है ये वाला तो इसका मतलब कुछ नहीं कटेगा ठीक है तो simple expression लेखेंगे yz complement complement x complement y complement अब pair क्या बना मैं 5 और 13 वाला pair देख रहा हूँ ठीक है ये दो pair देख रहा हूँ मैं इन दो pair में क्या बनेगा देखें यहाँ पर row कौन सी जोरी है ये वाली और ये वाली ठीक है कौन सी ये वाली और ये वाली rows हो रही है मतलब यहाँ से का common आएगा z common आएगा और यहाँ से क्या आएगा पूरा का पूरा ये column है इसमें कुछ किसी से नहीं कटेगा तो यहाँ पर x complement y आजाएगा है यहाँ पर उसके बाद देखें थर्ड पेर में कोई ये दिखा 12th position 13th position वाला इसमें कौन सा row कौन सी यूज हो रही है yz वाली simple yz तो पूरा ही आ जाएगा और जो हमारी column यूज हो रही है वो ये दो column हो रही है हमारी यूज x complement same रहेगा y और y का complement cut जाएगा ये आएगा answer ठीक है उसके अब फिट से plus अब हमार एक pair यह रहेगा 15 और 11 वाला ठीक है ये वाला pair के बात करा हूँ 15 और 11 यहाँ पर कौन कौन सी row use हो रही है आपके ये रही रही है और ये वाली तो इसमें से common क्या निकल आगाएगा w तो यहाँ से w निकल के आगया और row कौन सी है ये वाली row है xy वाली तो यहाँ पर xy आजाएगा ठीक होगा अब plus का sign अब ये दो 11 और 10 पोजिशन वाला pair इसमें ये दो आपके column यूज हो रहे है मतलब यहाँ से क्या निकल के आजाएगा x निकल के आजाएगा y से y compliment कर जाएगा और row कौन सी यूज हो रही है ये वाली row यूज हो रही है तो यहाँ पर क्या निकल के आजाएगा simply yz का compliment yz का compliment तो यह आपका answer हो जाएगा एक और example यहाँ पर लेते हैं ठीक है इस तरह से pairing किये है मैंने तो यहाँ पर देखे कैसे कैसे group बनेंगे सबसे पहले तो हमने देखेंगे maximum किसमे cover हो रहे है चार cover हो रहे है इस तरह के से तो मैं 4 इन को ले लूँगा ठीक है ये 4 आगे हमारे पहले group में second देखे और कहीं 4 आ रहा है नहीं आ रहा है ठीक है आप ऐसे नहीं कर सकते मतलब ये ये ले लिया और एक group ऐसे ले लिया इसका मतलब है जो हमने group लिया था ये वाला ठीक है इसमें ये भी इसके थान यूज़ होगे ये भी इसके ना दोगे तो redundant हो गया है ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे सिर्फ इस तरह से ये वाला group लिंग है ये answer चक करते हैं सबसे पहले four four ones का इक group है उसका क्या answer आएगा पहले row कॉन से use हो रही है ये और ये column कॉन से use हो रही है ये और ये तो row देख लेते हैं row में क्या common आएगा w का compliment आएगा common और यहां से क्या निगल क्या एगा exo compliment आगया ठीक है प्लस का sign अब इस वाले group में क्या उन से हो रही है हमारी यहाले group में one one वाले में 13 position और 15 position में ये वाला row आ रही है तो पूरी आ जाएगे मतलब यहां से right position वाला तो इसमे y-z आ जाएगा सीधे compliment और column कोण से ही ये वाला और ये वाला तो इसमें x आ जाएगा फिर हमारा आखरी ये बचा ये वाला तो इसमें कॉन सी रो है या ली रो है तो मतलब y का compliment z का compliment और आपका आगया ये वाली रो और ये वाली तो यहां पर से इसमें से क्या कट जाएगा Y का कॉम्लिमेंट बचा रहेगा और X कट जाएगा तो यह आपका अंसर आएगा ठीक है तो यह आपका अंसर हो गया देखिए एक और एक्सांपल ले लियता हो मैं यहां पर POS का और वाल है ठीक है तो इसमें कैसे तरह से पेर बनेंगे यह देख लिजे तो सबसे पहले हमें यहां पर दिख रहे हैं maximum कहां पर हंगा maximum 4-4 के बना सकते हैं 8 के तो नहीं बन रहे हैं तो एक हम यह ले लेंगे के पेर 3-7-15-11 वाला दूसरे क्या ले लेंगे यहां पर यह ले लेंगे पेर सेकंड पर यह आगा 12-13-14-15 वाला और तीसरे पेर आपका यह आगया 6-14-12 वाला तीन पेर आगया आपके तो सबसे पहला जो pair है 0, 7, 15, 11 वाला वो देखते हैं उसका answer क्या आएगा row सारे की सारी use हो रही है तो यहाँ से support कट जाएगा बचेगा क्या सिर्फ column वाला column क्या है एक्सा complement प्लस y का complement फिर यहाँ पर इस row में यह row है और column तो सारे आ गए तो यहाँ पर column से column कट जाएगे सारे row रो बचेगी तो यहाँ का y का complement plus z और इस case में देखे यहाँ पर 3rd जो group है 4, 12, 6, 14 position वाला इसमें आपके दो column आ रहे यह वाला और यह वाला यह दो row आ रही है और column कौन से आ रहे यह वाले और यह वाला column हमारा है तो यहाँ पर से देखे क्या कटेगा w से w का complement कर जाएगा और z complement बचेगा और plus का sign क्या आएगा x से x का complement कर जाएगा बचेगा y का तो यहाँ पर यह आपका answer आगे अब next video से हम लोग सेखेंगे कि अगर इसमें don't carry वाली condition आ जाती है don't carry condition क्या है ठीक है क्यों वो आती है ठीक है और उससे क्या हमारा output में अंसर पड़ता है वो देखेंगे ठीक है कि उसके question आ सकते हैं बहुत ज़्यादे frequently इसके question आते हैं game app में तो आज की वीडियो में इतना ही thank you watching goodbye take care क्यों आते हैं